हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज हम सीखेंगे कि RSI की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी कैसे यूज़ करें। यस दोस्तों, तो चलो शुरुआत करते हैं। तो जो मैंने यहाँ पे प्लेटफॉर्म लॉगिन किया हुआ ये zerodha का है। ओके, तो आप भी अगर zerodha में अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो उसकी लिंक मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में मेंशन की हुई है, वहाँ से अकाउंट ओपनिंग आप कर सकते हो। तो फिलहाल जो हमारा आज का टॉपिक है उसको हम कंटिन्यू करेंगे, RSI trading strategy. जब RSI की बात की जाती है तो RSI ये एक ऑसिलेटर है। ये दोस्तों, जैसे आप कभी भी चार्ट प्लॉट करते हो तो चार्ट प्लॉट करते समय आपको बॉटम में जो एक अलग से एक वहाँ पे लेयर मिलता है जिसमें आपको RSI देखने को मिलेगा, राइट। अगर आपको पता नहीं है कि RSI ऐड कैसे करते हैं तो यहाँ भी एक सिंपल तरीका, आपको स्टडीज़ में जाना है, ओके, और स्टडीज़ में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आप RSI टाइप कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे इंडिकेटर और ऑसिलेटर है। यहाँ आप RSI टाइप कर देंगे तो RSI आने के बाद आपको क्लिक कर देना है। तो जब आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद RSI की जो है सेटिंग पूछता है, ओके। तो ये सेटिंग के बारे में भी आज हम बात करेंगे, RSI की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ आपके सबसे पहले जो पीरियड है, जो आपको टाइम रखना है, वो बाय डिफ़ॉल्ट 14 डेज है। यहाँ पे 14 ट्रेडिंग सेशन है। वहाँ पे ओवरबॉट ओवरसोल्ड है, ये एक ऑसिलेटर है जो परसेंटेज में चलता है, जिसके रेशियोज निकाले जाते हैं इनटो, ओके। जैसे कि ये थोड़ा समझाने के पीछे एक लॉजिक ये है कि ये जो ऑसिलेटर आप यूज़ क्यों करें, ओके, ये अगर आपको जानना है, ओके, तो उसके पहले उसके बेनिफिट जो है आपको पता होने चाहिए और उसके पीछे जो रैशनल है वो आपको पता होना चाहिए। ये RSI हम क्यों यूज़ करें। RSI सबसे पहले इसलिए यूज़ करना है मार्केट स्ट्रेंथ आइडेंटिफिकेशन के लिए, ओके। RSI हम जो है ये हेल्प करता है आपको स्ट्रेंथ ऑफ द मार्केट जानने के लिए, ओके। मार्केट आपको बताया गया कि ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ओके, लेकिन ये जो है RSI है, ओके, ये आपको उसमें बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि ऐसे आपको पता नहीं चलेगा मार्केट की स्ट्रेंथ पॉजिटिव है या निगेटिव है, ऊपर जा रहा है लेकिन कितना स्ट्रांग है, राइट। तो चलो शुरुआत करते हैं। तो जब RSI की आप सेटिंग के ऊपर जाएंगे यहाँ पे, तो सेटिंग के ऊपर आपको यहाँ पे जो दो ऑप्शन मिलते हैं, overbought and oversold, okay. Overbought मतलब क्या कि अभी ये ज़्यादा ही बढ़ चुका है, इसके ऊपर जाने की उम्मीद नहीं है, ओके। उसके बाद ओवरसोल्ड मतलब अभी ज़्यादा ही नीचे आ चुका है, राइट, और नीचे जाने की उम्मीद नहीं, ऐसा इसको एजम्पशन है, ओके। लेकिन इसके भी ड्रॉबैक्स है, ओके, आपको पता चलेंगे।
लेकिन पहले जो बेसिक जो यूज़ है इसका मैं आपको बताना चाहूँगा। ये सबसे पहले आपको 14 डेज की स्ट्रेंथ बताएगा। यस दोस्तों, 14 डेज में मार्केट की स्ट्रेंथ बताएगा। तो RSI जनरली करता क्या है वो पहले समझ लीजिए। RSI जो है ये आपको स्ट्रेंथ बताएगा कि 14 डेज में मार्केट कैसा है, राइट। 14 डेज में मार्केट अपसाइड जा रहा है या डाउन साइड जा रहा है, ओके। इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ जिससे आपको ये पिक्चर क्लियर हो जाएगा। जब आप निफ्टी 50 की बात करते हो, राइट, निफ्टी 50, निफ्टी ऊपर कब जाती है? जब निफ्टी के 50 स्टॉक्स में से 40 या 30, राइट, स्टॉक ऊपर जाते हैं और बाकी रिमेनिंग जो स्टॉक है वो नीचे होते हैं, राइट। तो भी निफ्टी आपको ऊपर जाते हुए दिखेगी। और जब निफ्टी जब नीचे आती है, ओके, तो निफ्टी जब नीचे आएगी तो बट ऑब्वियस जो डिक्ला एडवांस स्टॉक है वो कम होंगे, राइट। अगर बात की जाए एडवांस स्टॉक की, तो एडवांस स्टॉक जो है समझो 50 है और डिक्लाइन समझो है 0, तो आपको मार्केट जो है अप दिखेगा, राइट। वैसे ही अगर मार्केट डाउन है तो उस समय भी आपको एडवांस स्टॉक जो है ये कम दिखाई देंगे, जैसे कि 0, और डिक्लाइन स्टॉक जो है वो दिखाई देंगे पूरे 50 के 50। तो उस समय निफ्टी आपको बहुत ही तेज़ी से गिरती हुई दिखेगी। काफ़ी समय आपको निफ्टी जो है ये रेंज बाउंड दिखती है, मतलब एक पर्टिकुलर इस तरीके से वो चलती है, ना ऊपर है ना नीचे है, राइट, सीधी लाइन चलती है, ओके। इसका मतलब क्या है कि एडवांस जो स्टॉक है वो है 25 और जो डिक्लाइन स्टॉक है वो है 25, राइट, मतलब 50-50, ना ऊपर है ना नीचे है। तो इस प्रकार ये मार्केट की स्ट्रेंथ बताता है, तो ये आपको वहाँ पे डिसीजन मेकिंग के लिए ईजी होता है, राइट। वैसे ही आपको RSI use करना होता है। RSI में जो 14 डेज दिए गए हैं, ये 14 डेज में सिंपली कैलकुलेशन बताऊंगा दोस्तों, ये 14 डेज में, ओके, आप इसको मॉडिफिकेशन भी कर सकते हो। 14 डेज में अगर 10 दिन, 10 डेज अगर मार्केट जो है ये अप साइड है और 14 डेज के लिए, 4 डेज के लिए ये डाउन है, तो ओवरऑल इसका जो स्ट्रेंथ है आपको दिखेगा कि ये अप साइड है, ओके, ये आपको प्लस दिखाएगा। मतलब आप ये देख सकते हो कि 50% से ज़्यादा स्टॉक ये अप साइड है, राइट। और जब भी, जब भी ये उल्टा सिनेरियो होगा कि एडवांस जो है ये कम हो जाएंगे और डिक्लाइन बढ़ जाएंगे, मतलब 14 डेज में से मार्केट जो है 4 दिन खाली ऊपर है, राइट, लेकिन 10 दिन नीचे है, तो ये उल्टा हो जाएगा। तो 60% जो है ये 70% डाउन साइड आपको दिखाई दे रहा है, राइट। जो स्टॉक्स है या फिर जो नंबर्स ऑफ डेज है वो डाउन साइड है। तो वैसे सेम इसमें ही आपको यूज़ करना है। यहाँ पे जो आपको ओवरबॉट ओवरसोल्ड है इसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। पहले इसका मतलब क्या है ये देखते हैं, 80 और 20 मतलब ये है कि जब 80 आ रहा है या 20 आ रहा है तो 80 जब आएगा इसका मतलब मार्केट का जो ट्रेंड है टोटली फुल्ली पॉजिटिव है, फुल्ली बुलिश मोड में मार्केट चल रहा है, फुल बुलिश मोड में ये मार्केट दोस्तों ये चल रहा है। लेकिन जब ये 20 का ऐसा है तो यह पूरा तरीके से ये बीरिश जोन है। काफ़ी लोग कहते हैं कि 20 में बाय करना चाहिए और 80 में सेल करना चाहिए। मैं यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, लेकिन ये कि, किस हद तक लॉजिकल है वो हम देखेंगे। तो चलो बाय सेल के जो क्राइटेरिया है वो हम इसमें लगाएंगे। तो सिंपली जो स्ट्रैटेजी है वो ऐसी हमें बनानी है या ऐसी ऑलरेडी है मार्केट में जिसके ऊपर अच्छा खासा गेन लोग बना रहे हैं। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सेट कर देना है कि RSI is greater than 55, 55 के ऊपर ये RSI अगर है तो ही आपको क्या करना है, बाय करना है। और जब RSI, ओके, RSI ये 45 के नीचे चल रहा है तो आपको ये सेल कॉल है। बस इतना ही ये थंब रूल आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। RSI 55 के ऊपर बाय और 45 के नीचे अगर होता है तो सेल। ओके, तो चलिए देखते हैं, इसको ऐड करते हैं। अभी यहाँ पे मैंने RSI लगाया हुआ है और इसका जो पैरामीटर है वो चेंज करेंगे। 80 को हम कर देंगे 55 और यहाँ पे 20 को कर देंगे 45। इसको डन कर देते हैं। तो देखिए अभी यहाँ पे चेंजेस आ चुके हैं। आपको छोटे-छोटे यहाँ पे you know दो लाइंस दिखेंगी। ओके, तो यहाँ पे आपको डिफरेंस देखिए और आपके सामने ट्रेड भी है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि जब भी, जब भी आपको ये RSI की जो 55 के ऊपर वाला ये लाइन है जब भी क्रॉस हुआ है तो आप यहाँ पे देखेंगे मार्केट का पूरा जो ट्रेंड है पूरा बुल रहा हुआ है दोस्तों। मतलब इसका मतलब क्या है कि मार्केट की जो स्ट्रेंथ है, numbers of the gaining days बहुत ही ज़्यादा है as compare to decline. Okay, इसलिए RSI आपको 55 के ऊपर दिखा रहा है। जब ये स्ट्रेंथ कम हो जाती है, जब मार्केट नीचे आने चालू हो जाता है और लोग उनकी investment मार्केट से निकालते हैं, तो उस समय आपको भी RSI 45 के नीचे आते हुए दिखेगा। और ये देखिए उसके बाद भी स्टॉक यहाँ से नीचे आया हुआ है। ओके, तो ये आप intraday में भी चेक कर सकते हो। तो चलिए वो भी देख लेते हैं। एक 15 मिनट के चार्ट्स के ऊपर हमें चेक करेंगे। 15 मिनट्स का ये चार्ट मैंने लगाया हुआ है। तो 15 मिनट्स चार्ट के ऊपर सेम स्ट्रैटेजी देखिए, यहाँ पे 55 के ऊपर बाय है, राइट, यहाँ पे 55 के ऊपर बाय है, यहाँ पे 45 के नीचे सेल है, यहाँ पे 45 के नीचे सेल है। ये देखिए, ओके, ये 55 के ऊपर बाय वाला। ओके, 15 मिनट्स की कैंडल है तो 15 मिनट्स की कैंडल के हिसाब से ही टारगेट आएंगे। ओके, यहाँ पे भी 45 में ये देखिए, यहाँ से भी सेल है, यहाँ पे भी सेल आ चुका है, वापस यहाँ पे ये बाय आ चुका है, राइट। अभी ये खाली अकेला आपको यूज़ नहीं करना है RSI के ऊपर। मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करूँगा कि यहाँ पे आपको कोई भी प्योरली खाली RSI 55 45 के ऊपर ट्रेड नहीं लेना है। तो आपको सेकंड जो इंडिकेटर है जो हमने पहले video में भी कवर किया है, आप देख सकते हो, वो है moving average. Okay, moving average plus RSI आपको लगाना है, तो आपको direction of market and strength of the market ये दोनों चीज़ कवर हो जाएगी और आपको और इजी तरीके से काम हो जाएगा। ये देखिए मूविंग एवरेज पे मैंने क्लिक किया है, मूविंग एवरेज आ गया है, 50 डेज़ का है, मैं इसको 20 डेज़ का कर देता हूँ।
ओके, ट्वेंटी डेज और इसको डन कर देता हूँ। तो इस प्रकार देखेंगे आप कि जो ट्वेंटी डेज़ का मूविंग एवरेज भी क्रॉस हुआ है, फिफ्टी फाइव का भी RSI क्रॉस हुआ है, तो यहाँ से बुल रन हो गया। ठीक है, यहाँ पे शॉर्ट करने का आपको आपको करना है शॉर्ट, तो यहाँ पे भी आपके स्टॉप लॉसेस है। ओके, ट्वेंटी डेज के नीचे वाला मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, RSI भी फोर्टी फाइव के नीचे, तो आप वहाँ पे ट्रेड लिख सकते हो। वापस अगर आप, हम डेली पे जाए, ओके, आवरली पे चेक कर लेते हैं स्विंग कॉल के लिए, तो यहाँ पे हम आवरली पे जाएंगे और आवरली पे भी यहाँ पे देखेंगे, आवरली पे भी आपको सेम देखिए ये फ्रैक्टल होते हैं, जो भी आप स्टडीज़ कर रहे हो, जो भी यहाँ पे हम पैरामीटर लगा रहे हैं, ये सब पैरा सब टाइम फ्रेम में सेम चलेंगे, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आएगा। ओके, तो एक ध्यान में रखिए कि आपको कुछ चेंज नहीं करना है इसमें, आपको खाली चेंज करना है तो आपको ये RSI के पैरामीटर आप चेंज कर सकते हो, numbers of days, moving average के पैरामीटर आप चेंज कर सकते हो। ओके, तो कोई दूसरे स्टॉक में देखना है तो वो भी हम कर लेते हैं। इसको आपको सेव करना है तो आपको यहाँ पे व्यूज़ में जाना है और व्यूज़ में इसको कर लेना है सेव। ओके, इसका नाम नाम पूछेगा तो RSI के नाम से इसको हम सेव करेंगे। वैसे RSI plus moving average भी कर सकते हैं। अभी मेरे वॉच लिस्ट में कुछ स्टॉक है, जैसे अभी टीसीएस हम देखेंगे तो इसका भी चार्ट यहाँ पे चेक कर लेते हैं व्यू चार्ट्स में। तो देखिए यहाँ पे आवरली चार्ट पे भी देखेंगे आप टीसीएस, यहाँ से ये बाय कॉल है, ये देखिए 55 RSI क्रॉस है, मूविंग एवरेज 20 का क्रॉस है और 2775 से ये स्टॉक अच्छा खासा 2900 तक चला हुआ है। ओके, जितना कैंडल की साइज़ आप बड़ी लोगे, मतलब टाइम फ्रेम बढ़ाओगे तो बड़े टारगेट आएंगे, टाइम फ्रेम घटाओगे तो आपके टारगेट भी छोटे रहेंगे। ओके, काफ़ी लोगों को ये भी दिक्कत आती है टारगेट आइडेंटिफिकेशन के ऊपर, तो उसके ऊपर हम अलग वीडियो बनाने वाले हैं। ये देखिए डेली चार्ट यहाँ पे मैंने लगाया, तो डेली चार्ट में भी आपको सेम दिखाएगा। यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा ये ब्रेकआउट है, ये देखिए 55 का ब्रेकआउट है और यहाँ पे ये मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है और अभी तक दोस्तों ये निगेटिव नहीं हुआ है। और आप देख रहे हो अभी भी ये 2900 और ये जो रेट है ये 1700 का रेट है, वहाँ के उसके आजू बाजू ये बाय कॉल आया हुआ है। तो इस तरीके से आपको ये स्ट्रेंथ मार्केट की पता चलेगी और आपके स्टॉप लॉस भी आप मूविंग एवरेज के साथ रख सकते हो। ओके, मूविंग एवरेज में जैसे हम देखते हैं कि बिलो द मूविंग एवरेज रहेगा तो शॉर्ट सेल है, तो वो भी आप स्किप कर सकते हो क्योंकि आपको पता है कि RSI ये पॉजिटिव है। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों आपको ये RSI use करना है। तो आज के वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। तो फिर से मिलेंगे और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन के साथ, बहुत सारे इंडिकेटर ऑसिलेटर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।